Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Class 12th के INTELLIGENCE TEST पढ़े थे हमने लास्ट टाइम और बात करी थी कि डिफरेंट TYPES OF INTELLIGENCE क्या होती है, गिफ्टेडनेस की बात करी थी, उसके बाद इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी की बात करी थी। आज जो हमने टॉपिक शुरू करना है उसका नाम है TYPES OF INTELLIGENCE TEST। तो INTELLIGENCE TEST जो हमारे साइकोलॉजिकल टेस्ट होते हैं उसमें डिफरेंट टाइप्स होती है, वो हमने यहाँ पे डिस्कस करना है। तो इसको शुरू करते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि INTELLIGENCE TEST बहुत अलग-अलग टाइप्स के होते हैं और उनको हम वर्बल और परफॉर्मेंस टेस्ट के बेस पे डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, on the basis of nature of items use. Nature of items, अब ये चीज़ आप ध्यान रखना, जहाँ पे आपको साइकोलॉजिकल टेस्ट की कोई भी Psychology का कोई भी टेस्ट है, अगर वहाँ पे आपको ये वर्ड दिखता है आइटम्स लिखा हुआ, तो इसका मतलब है उसमें किस तरह के क्वेश्चंस हैं। बेसिकली आइटम्स मीन्स किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगर वो कोई क्वेश्चनेयर है या कोई इंटरव्यू है जिसके इंटरव्यू के क्वेश्चंस लिखे गए हैं, इंटरव्यू शेड्यूल बोलते हैं जिसको, या क्वेश्चनेयर है जिसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस दिए हैं जो, अ, जिसके बेस पे परफॉर्म करना है टेस्ट, तो उसको हम आइटम्स बोलते हैं। तो कई बार नंबर ऑफ आइटम्स लिखा होता है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि आइटम्स का क्या मतलब है। तो एक्चुअली में उस टेस्ट में बोला क्या गया है करने के लिए, क्वेश्चंस क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग उसके बेस पे हम अपने जितने भी INTELLIGENCE TEST हैं उनको वर्बल और परफॉर्मेंस टेस्ट में डिवाइड कर सकते हैं। वर्बल का मतलब है कि जहाँ पे हमें वर्डिंग्स की ज़रूरत पड़ती है, बोलने सुनने की ज़रूरत पड़ती है, वर्ड्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, लिखने की ज़रूरत पड़ती है, वो वर्बल में आ जाता है, यानी कि हमें शब्दों की ज़रूरत पड़ती है। और परफॉर्मेंस का मतलब है जहाँ पे हमें कुछ शब्दों का या कुछ लिखने बोलने की ज़रूरत नहीं है, हमें कुछ परफॉर्म करके दिखाना है। तो ऐसे भी कुछ टेस्ट होते हैं जहाँ पे हम परफॉर्मेंस के थ्रू अपनी इंटेलिजेंस को टेस्ट कर सकते हैं। ओके, तो depending on the extent to which an INTELLIGENCE TEST favours one culture over another, it can be judged as either the culture fair और कल्चर बायस्ड। तो ये दो वर्ड्स हैं आपके यहाँ पे, कल्चर फेयर और culture biased. Culture fair test का मतलब ये होता है कि वो इस तरह का INTELLIGENCE TEST है जो कोई भी कल्चर के लोग कर सकते हैं, और ऐसे टेस्ट ज़्यादातर परफॉर्मेंस टेस्ट ही होते हैं जहाँ पे आपको कोई चीज़ परफॉर्म करके दिखानी है, तो वो कोई भी कल्चर का हो, कोई भी लैंग्वेज का हो, उससे आप वो टेस्ट करवा सकते हो। कल्चर बायस्ड मतलब है कि जो एक ही कल्चर के, एक ही तरह के कल्चर के लोगों के ऊपर बना हुआ है, उन्हीं की इंटेलिजेंस टेस्ट कर सकता है।
जैसे सपोज अगर क्वेश्चनेयर English में है तो अगर हिंदी, जहाँ पे स्टेट की लैंग्वेज हिंदी है वहाँ के लोगों के लिए अगर वो क्वेश्चनेयर बनाएंगे या उसको यूज़ करेंगे तो वहाँ पे उन लोगों को वो क्वेश्चंस नहीं समझ आएंगे। अगर हम उसको हिंदी में ट्रांसलेट भी करेंगे तो भी उसकी सेंस बदल जाएगी। तो जो वर्बल टेस्ट होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम आती है कि वो कल्चर बायस्ड होते हैं। उस कल्चर के लिए अलग-अलग कल्चर के हिसाब से अलग-अलग टेस्ट बनाने पड़ते हैं अगर वर्बल टेस्ट की बात हो तो, क्योंकि लैंग्वेज अलग हो जाती है, कल्चरल सेटिंग्स अलग हो जाती है। बट परफॉर्मेंस टेस्ट में ये होता है कि ज़्यादातर जो परफॉर्म करने के लिए बोला गया है वो किसी भी तरह के लोग हों उनके लिए वो ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का ही हो जाता है, तो वो कल्चर फेयर टेस्ट माना जाता है। ओके, तो <coughs> you can choose test depending on the purpose of your use. आपका पर्पस क्या है टेस्ट लेने का या टेस्ट को यूज़ करने का, टेस्ट को एडमिनिस्टर करने का, what is the purpose, accordingly आप टेस्ट यूज़ कर सकते हो कि if you want to use a verbal test और a performance test. Okay, so first qualif-, uh, first classification is individual और group test. Individual intelligence test is one which can be administered to one person at a time. Individual test means only one person can attempt the test at a time. एक टेस्ट का यूज एक ही पर्सन पे हो सकता है। So if you we have different individuals we need different test. तो हमें एक टाइम पे एक ही पर्सन पे कोई टेस्ट अगर एडमिनिस्टर करना है that is called an individual test. अगर हमें ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट करना है तो उसके लिए डिफरेंट टाइप का टेस्ट होता है जो हम पूरे ग्रुप का एक साथ कर सकते हैं। Okay, so individual test require the test administrator to establish a rapport with the subject and be sensitive to his or her feelings, moods, expression. So what happens is, here the keyword is rapport. Rapport means जब भी हम किसी, अ, जो साइकोलॉजिस्ट होता है अपने सामने जो उसका सब्जेक्ट बैठा हुआ है जिसका उसने साइकोलॉजिकल टेस्ट लेना है, जब भी वो उसका साइकोलॉजिकल टेस्ट लेने शुरू करता है उससे पहले उसको ना अपने सब्जेक्ट को या अपने क्लाइंट को उसको बहुत कंफर्टेबल करवाना पड़ता है। क्योंकि सपोज़ आपको पता है आपका कोई टेस्ट ले रहा है तो आप ऑटोमेटिकली एंग्शियस हो जाते हो, आपको घबराहट होने लगती है कि पता नहीं क्या पूछेगा या पता नहीं उस क्वेश्चन में क्या होगा या मेरे बारे में क्या जानने की कोशिश करी जा रही है। तो बहुत एक तो अननोन पर्सन है, साइकोलॉजिस्ट जो होता है उसको हम जानते नहीं होते और अननोन पर्सन को हम अपने बारे में कुछ बताने से डरते हैं या हमें लगता है कि I don't know what will be the in the test, तो क्या हो सकता है। तो रैपो फॉर्मेशन का मीन्स कि साइकोलॉजिस्ट और, अ, सब्जेक्ट के बीच में एक कंफर्टेबल रिलेशनशिप होना चाहिए, एक ट्रस्ट वर्दी रिलेशन बिल्ड करना है। वो एक ही बार में नहीं होता है, पर स्टार्टिंग में जैसे फर्स्ट टाइम आपके पास आए हैं तो you try to make the person very very comfortable, जिससे क्या होगा कि वो एक फ्रेंडलीनेस होने की वजह से उसकी नर्वसनेस कम हो जाएगी, आपके क्लाइंट की सब्जेक्ट की नर्वसनेस कम हो जाएगी, एंग्जाइटी कम हो जाएगी और वो टेस्ट में ना उतना ही न्यूट्रल परफॉर्म कर पाएगा। अगर वो नर्वस होगा तो हो सकता है वो परफॉर्मेंस टेस्ट भी ख़राब करे, या जो भी वर्बल टेस्ट हो चाहे परफॉर्मेंस टेस्ट हो वो उसको ठीक से ना कर पाए। लेकिन अगर वो रिलैक्स्ड होगा, कंफर्टेबल होगा, तो वो अपना नेचुरल तरीके से उस टेस्ट को परफॉर्म कर सकता है। तो first thing is that build a rapport. Rapport में अपना, अ, साइकोलॉजिस्ट को अपना एक यूजुअल जो फॉर्मल इमेज है उसको थोड़ा सा ब्रेक करके थोड़ा सा कैजुअल लेवल पे और एक, अ, स्मूथ लेवल पे आना पड़ता है ताकि जो सब्जेक्ट है वो रिलैक्स हो जाए। That is called a rapport formation. और उसकी जो फीलिंग्स हैं या उसका जो मूड है उस टाइम पे, उसको लेके सेंसिटिव होना, उसको रिलैक्स फील करवाना, पहले थोड़ी देर जनरल बात करना उसके साथ, या उसको समझाना कि एक्चुअली में ये टेस्ट क्या चीज़ है, इससे हम क्या पता कर रहे हैं, और <coughs> इट इज़ नॉट वेरी, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लग रहा है कि कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी बाहर लीक हो जाएगी, ये सारी चीज़ें बहुत कॉन्फिडेंशियल होती हैं, ये सब बताना पड़ता है सब्जेक्ट को। ओके, तो ग्रुप टेस्ट में लेकिन क्या होता है, ये तो हो गया जब हम एक अकेले पर्सन का टेस्ट कर रहे हैं, इंडिविजुअल का। ग्रुप टेस्ट में however we do not allow an opportunity to be familiar with the subject's feelings. अब ग्रुप टेस्ट में तो इतने सारे लोग हैं, एक सिंगल साइकोलॉजिस्ट है या, अ, जो भी वहाँ पे उस चीज़ को, टेस्ट को एडमिनिस्टर कर रहा है, that administrator is one person and there are lot of people in a group. तो वो हर किसी को जाके रैपो फॉर्मेशन तो नहीं कर पाएगा, फिर तो बहुत टाइम लग जाएगा। और ग्रुप में एक जर्नल, अ, डिस्कशन होती है, जर्नल इंट्रोडक्शन दी जाती है टेस्ट के बारे में और वो स्टार्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे रैपो फॉर्मेशन इंडिविजुअल बेसिस पे नहीं होती। Individual test allow people to answer orally on a written form और manipulate objects as per the tester instruction. तो ओरल और रिटन तब होगा अगर वर्बल टेस्ट यूज़ किया है, कुछ लिखने के लिए या कुछ पूछा जा रहा है तो बोलने के लिए, तो वर्बल टेस्ट। और अगर परफॉर्मेंस टेस्ट यूज़ किया है तो उसको कुछ परफॉर्म करके दिखाना पड़ेगा, चीज़ों को मैनिपुलेट करना या कोई चीज़ें दिया उसको यूज़ करना, तो that is performance test. Group test generally seek written answer usually in a multiple choice format. और ग्रुप टेस्ट में क्या होता है, <coughs> क्योंकि ग्रुप में हम, अ, किसी को परफॉर्म करने के लिए देंगे तो हम उसे देख नहीं सकते, दस बारह लोग बैठे हैं एक साथ, हमने सबको कुछ परफॉर्म करने के लिए दे दिया, या इससे ज़्यादा लोग भी हो सकते हैं, हम परफॉर्मेंस टेस्ट लेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हर किसी पे नज़र रखना। So in a group it is very difficult to conduct a performance test, वो यूजुअली इंडिविजुअल में ही किया जाता है। ग्रुप में मोस्टली हम क्वेश्चनेयर या कोई एमसीक्यू फॉर्मेट टाइप का दे देते हैं जिसके हमें आंसर्स फटाफट लोगों से करवाने होते हैं, तो वो जनरली आंसर टिक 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 करते जाते हैं जल्दी से, तो it is like an MCQ test. तो ग्रुप टेस्ट में इतना ही हो पाता है क्योंकि there are lot of people.
तो ये तो हो गया आपका difference between individual and group test. Okay, अब वर्बल, नॉन वर्बल और परफॉर्मेंस टेस्ट की बात करेंगे जो अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे। तो एन इंटेलिजेंस टेस्ट में भी fully verbal, fully non verbal और fully performance based on it may consist of mixture of items. तो मिक्सचर ऑफ आइटम्स मतलब उसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो मिक्स हो सकते हैं। एक तो टोटली वर्बल हो सकता है, टोटली रिटर्न हो सकता है जिसको नॉन वर्बल बोल रहे हैं, या एकदम ही परफॉर्मेंस बेस्ड हो सकता है, या तीनों का मिक्सचर भी हो सकता है कि कुछ चीज़ें बोल के बतानी है, कुछ लिख के आंसर करनी है और कुछ आपको परफॉर्म करके दिखाना है। तो डिपेंडिंग ऑन द आइटम्स यानी कि क्वेश्चंस। ओके, तो verbal test require subject to give verbal responses orally और in a written form. Verbal test can only be administered to literate people. अब देखो यहाँ इन्होंने वर्बल टेस्ट के बारे में बोला है। वर्बल टेस्ट वो होता है जहाँ पे उनको कोई आंसर बोलने के लिए या लिखने के लिए कहा जाता है। इसका मतलब इसकी क्या बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि ये सिर्फ पढ़े लिखे लोगों पे ही किया जा सकता है। सो वर्बल टेस्ट की one of the biggest limitation ये है कि it can be performed only on literate people, जो पढ़ सकते हैं लिख सकते हैं उन पे ही हो सकता है। ठीक है। Second, non verbal test. Non verbal में पिक्चर्स होती हैं और इलस्ट्रेशंस होती हैं, जैसा आपको यहाँ दिख रहा है। ये एक एग्जाम्पल है रेवंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस टेस्ट का, आरपीएम शॉर्ट में बोलते हैं। और इसमें जैसे इन्होंने बोला हुआ है कि अगर ये पिक्चर यहाँ पे, ये जो पिक्चर ये ब्लॉक है अगर, तो यहाँ पे इनमें से कौन सा फिट बैठेगा, इन चारों में से ये आएगा, यहाँ ये आएगा, कौन सा आएगा। अब हर कोई जो पढ़ा लिखा नहीं भी होगा वो भी बता देगा कि इसके आंसर में कि यहाँ पे फिट करना है तो यही वाला होना चाहिए। यहाँ पे लोगों को पढ़ा लिखा होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे बोलने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ कुछ लिख के दिखाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए इसको नॉन वर्बल बोलते हैं। ये नॉन वर्बल का एग्जाम्पल है और जहाँ पे इन्होंने फिगर चूज़ करनी है। और ये आरपीएम, इसका नाम याद रखना, कई बार आपको ये एज एन एग्जाम्पल आंसर में लिखना पड़ जाता है। ये चीज़ हम चाहे वो लिटरेट हो चाहे इलिटरेट हो, दोनों पे ही ये टेस्ट परफॉर्म किया जा सकता है। Clear, this is non verbal. Now performance test. Performance test require subject to manipulate objects. Objects manipulation जैसे ब्लॉक्स बच्चे खेलते हैं, हम बच्चों को ब्लॉक्स देते हैं खेलने के लिए, उनको बोलते हैं इसे कुछ बना के दिखाओ, उसको बोलते हैं मैनिपुलेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स। इस तरह की चीज़ें दे दी जाती है, कोई पैटर्न बना के दिखाना, जैसे पजल सॉल्व करना। तो जब हम एक्चुअली में पजल ला के दे रहे हैं और उसको बोल रहे हैं करके दिखाओ, या हम ब्लॉक्स दे रहे हैं और बोल रहे हैं कोई पैटर्न बना के दिखाओ, ऐसे यहाँ पे होता है। ये वाला जो टेस्ट है कोज ब्लॉक डिज़ाइन टेस्ट होता है। यहाँ पे एक ब्लॉक का डिज़ाइन एक पेपर पे बना होता है और कुछ ब्लॉक्स दे दिए जाते हैं और बोला जाता है कि जैसा पेपर पे बना है वैसा डिज़ाइन बना के दिखाओ। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, वो मैनिपुलेशन कर रहा है ब्लॉक्स का।
तो मटेरियल्स को मैनिपुलेट करना, इसलिए इसको परफॉर्मेंस टेस्ट बोलते हैं। Okay, and there is no requirement of any language, language की ज़रूरत नहीं है। और ये क्रॉस कल्चरल किया जा सकता है, कोई भी कल्चर का हो, उसको सिर्फ इतना ही करना है कि जो चीज़ परफॉर्म करने के लिए बोली जा रही है वो देख के करनी है। सो इसमें किसी भी कल्चर की रिस्ट्रिक्शंस नहीं आती है परफॉर्मेंस टेस्ट में। एंड इसमें लिटरेट होने की भी ज़रूरत नहीं होती है because it is based on the performance. तो जैसे कोर्स ब्लॉक डिज़ाइन में उनको ब्लॉक्स दे दिए जाते हैं और within a period of time उनको उसको अरेंज करके दिखाना होता है। So these were the three different types of test, एक वर्बल, एक नॉन वर्बल और एक परफॉर्मेंस टेस्ट। तो जो वर्बल वाला है उसी की लिमिटेशन ये है कि वो लिटरेट लोगों पे ही कंडक्ट किया जा सकता है, बाकी दोनों जो है वो कल्चर फेयर टेस्ट होते हैं। Now sometimes you are asked to differentiate between culture fair and culture biased, कि दोनों का क्या मतलब होता है। सो इंटेलिजेंस test can be culture fair और culture biased. Many intelligence test show a bias to a culture. जहाँ पे वो टेस्ट बना है, जहाँ पे डेवलप हुआ है, जैसे हमारे मोस्टली Psychology का जो टेस्ट है वो अमेरिकन और यूरोपियन टेस्ट है, तो इसका मतलब वो वहाँ के लोगों के लिए बने हैं। तो that means we can say कि for Asian people those test are not very suitable, so those are the culture bias test, क्योंकि English में होते हैं एंड जिनकी English we have a Indian Hindi language as a culture, तो हमारे हम कह सकते हैं कि भाई वो हमारे लिए टेस्ट सूटेबल uh, नहीं है या वो कल्चर बायस्ड है, वो English में जो है तो वो यूनिवर्सली कैसे यूज़ होगा अगर वो एक ही लैंग्वेज में है टेस्ट, ठीक है। सो तो represent an urban and middle class culture ethos, hence educated middle class white subjects generally perform well. तो ज़्यादातर क्या था कि इसमें जो एजुकेटेड क्लास होती थी, जो वाइट सब्जेक्ट्स, वाइट का कहने का मतलब यहाँ पे जिनकी जिनकी वाइट स्किन होती है, जैसे यूरोपियंस अमेरिकन्स होते हैं, तो वो लोग ही अच्छा कर पाते थे बिकॉज वो समझ जाते थे क्या कहा जा रहा है, और जो नहीं उस लैंग्वेज को जानते, उस कल्चर को जानते, वो उस परफॉर्म उस टेस्ट में परफॉर्म नहीं कर पाते थे। So the items do not uh, items do not respect the cultural perspective of Asia and Africa. तो फिर यही था कि इससे ये पता चला कि एशियन अफ्रीकन कंट्रीज़ के लिए वो टेस्ट जो है वो सूटेबल नहीं है। That is why those test are known as culture bias test. बाकी इसकी डिटेल आप क्लास 11TH में आगे चैप्टर्स में पढ़ोगे। फिर it is nearly impossible to design a test that can be applied equally meaningfully in all cultures.
Psychologist have try to develop the culture fair. तो फिर इसके बाद क्या हुआ कि कोशिश ये करी गई कि ऐसे टेस्ट बनाए जाए जो डिस्क्रिमिनेट ना करें अलग अलग कल्चर के लोगों को, और कोई भी कल्चर के हों उनके लिए वो यूनिवर्सली टेस्ट जो है वो सूटेबल हो। But it is very difficult कि कोई एक ऐसा टेस्ट हो जो किसी भी पर्सन पे यूनिवर्सली हर कल्चर को सूट करे। कल्चर वाइज हमारा पर्सपेक्टिव चेंज हो सकता है, ठीक है। तो दैट इज़ ऑल्सो देयर। तो ऐसे में फिर कुछ इस तरह के टेस्ट, जैसे यहाँ पे हमने देखा कि परफॉर्मेंस टेस्ट है या पिक्चर इलस्ट्रेशन टेस्ट है, इन सब चीज़ों का यूज़ किया गया। सो, uh, अगर हम नीचे कंटिन्यू करें तो इसमें ये कह रहे हैं कि नॉन वर्बल और परफॉर्मेंस टेस्ट जो होते हैं ये थोड़ा सा रिड्यूस कर देते हैं कल्चर बायस। ये बिल्कुल कल्चर फेयर तो नहीं कह सकते कि हंड्रेड परसेंट ही कल्चर फेयर है, क्योंकि ब्लॉक्स की हम जो बात कर रहे हैं ज़रूरी नहीं है कि हर कंट्री में वो ब्लॉक यूज़ करना कोई कॉमन चीज़ हो, या कलर्स का जो परसेप्शन हमारा है ज़रूरी नहीं है कि हर कल्चर में कलर्स का परसेप्शन सेम हो। तो कल्चर को थोड़ा सा कल्चर बायस को ये रिड्यूस ज़रूर कर देते हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं भी हटा सकते, बट स्टिल जो नॉन वर्बल और परफॉर्मेंस टेस्ट होते हैं उनको हम कल्चर फेयर टेस्ट बोल सकते हैं। Now some misuses of intelligence test, इनके क्या मिसयूज़ हो सकते हैं। अब आपको पता है कि जैसे कभी बच्चों को इंटेलिजेंस टेस्ट करने के लिए बोला जाए तो उसमें क्या होता है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि लोग अपना कोई भी, चाहे इंटेलिजेंस टेस्ट छोड़ दो, हम कोई भी एग्जामिनेशन हो उससे क्यों डरते हैं? क्योंकि हमें ये लगता है कि अगर हमने ख़राब परफॉर्म किया तो हमारी इमेज ख़राब हो जाएगी, करेक्ट। तो यहाँ पे भी यही होता है कि जब भी पुअर परफॉर्मेंस टेस्ट में होती है तो एक स्टिग्मा अटैच हो जाता है उस बच्चे के साथ और उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट और परफॉर्मेंस जो है उसके ऊपर एक असर हो सकता है, इन्फ्लुएंस हो सकता है कि सपोज़ अगर आपने किसी का इंटेलिजेंस टेस्ट लिया <coughs> और वो उस इंटेलिजेंस टेस्ट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, उसमें वेरियस रीजंस हो सकते हैं, बहुत सारे वेरिएबल्स हो सकते हैं, maybe the child is not well, या उस टाइम वो इमोशनली डिस्ट्रैक्टेड है, कोई भी रीज़न हो सकता है कि ज़रूरी नहीं है उसने इसलिए परफॉर्म नहीं किया क्योंकि वो इंटेलिजेंस नहीं है। तो अगर गलती से भी बच्चे का आ जाता है कम स्कोर तो क्या होता है सोसाइटी में उसको लगता है मेरी इमेज ख़राब हो गई है, फिर वो आगे परफॉर्मेंस उसकी सेल्फ एस्टीम डाउन हो जाती है, परफॉर्मेंस ख़राब होने का डर होता है। तो इस तरीके से इंटेलिजेंस टेस्ट को बहुत ही नेगेटिव व्यू पॉइंट से देखा जाता है। The test may invite discriminating practices from teachers, parents and elders. अब स्कूल में जैसे आपने देखा ही है कि जिनके नंबर कम आते हैं उनको स्लो लर्नर्स और फास्ट लर्नर डिस्क्रिमिनेशन हो जाती है, ऐसे ही पेरेंट्स भी डिस्क्रिमिनेट करने लगते हैं, दोस्तों में भी हो जाता है। तो ये चीज़ें आगे टेस्ट जो है इस चीज़ को बढ़ावा दे सकते हैं।
Administrating a test biased in favor of the middle class and higher class population may underestimate the IQ of, uh, children coming from disadvantaged section. <coughs> Okay, so now we have studied somewhere, हमने ये पढ़ा था कि एनवायरनमेंट का आईक्यू के ऊपर बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर कोई डिसएडवांटेज सोसाइटी में बच्चा रह रहा है, उसको इतनी फैसिलिटी या इतना सपोर्ट या क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं मिलती, हो सकता है वो उस वजह से इंटेलिजेंस टेस्ट में ढंग से परफॉर्म ना कर पाए। लेकिन वहीं पे मिडिल क्लास का और हायर इनकम लेवल, अ, क्लास का जो बच्चा है वो बेटर परफॉर्म कर लेगा बिकॉज उसका एनवायरनमेंट अच्छा था। उस केस में क्या होता है कि जो डिसएडवांटेज सोसाइटी सेक्शन के बच्चे हैं उन, वो अंडर एस्टिमेट उनको किया जाता है कि इनका तो आईक्यू ही कम है। ये चीज़, अ, सिर्फ, अ, हेरिडिटी के बेस पे देखी जाती है, ये चीज़ इग्नोर हो जाती है कि हो सकता है कि वो उस एनवायरनमेंट से ही नहीं है जहाँ पे उनको इस चीज़ को सपोर्ट मिली हो। तो this can also be the reason for misuse of intelligence test. फिर intelligence test do not capture creative potentiality. तो क्रिएटिव पोटेंशियलिटीज़ मतलब इसमें इंटेलिजेंस टेस्ट में मोस्टली जो देखा जाता है कि बच्चे की अकेडमिक पोटेंशियल कितना है, वो अकेडमिकली कितना अच्छा कर सकता है। तो इसमें क्रिएटिविटी का पोटेंशियल तो चेक होता ही नहीं है। और हमें पता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस के थ्रू और जो हमने थ्योरीज ऑफ इंटेलिजेंस पढ़ी है कि इंटेलिजेंस तो बहुत टाइप की होती है, ज़रूरी नहीं है कि कोई सिर्फ मैथ्स में या लैंग्वेज में ही अच्छा होगा, वो, अ, हो तो सकता है म्यूज़िक में बहुत अच्छा हो, वो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा हो। तो there are different types of intelligence. तो जो मोस्टली जितने भी आई क्यू टेस्ट हैं वो सिर्फ, अ, लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक और अकेडमिक परफॉर्मेंस चेक करते हैं, क्रिएटिव पोटेंशियलिटी चेक करने का जो स्कोप है उनमें बहुत कम है। And practical side of the intelligence के बच्चा प्रैक्टिकल सिचुएशन में कैसे करेगा, वो उसके एक्सपीरियंस को कैसे यूज़ करेगा, इनोवेट कैसे करेगा, ये चीज़ें उस चीज़ में, अ, आई क्यू टेस्ट में कवर नहीं होती हैं। Okay, so they do not relate much to the success in life. तो जो सिर्फ नंबर ला सकता है लेकिन प्रैक्टिकली अपने स्किल नहीं शो कर सकता, ज़रूरी नहीं है वो बच्चा स्किल, अ, जो है सक्सेसफुल हो अपनी लाइफ में। तो आई क्यू टेस्ट से कभी भी आप ये डिसाइड नहीं कर सकते कि वो बच्चा जो है आई क्यू जिसका कम आया है या ज़्यादा आया है वो लाइफ में कितना सक्सेसफुल होगा। Intelligence can be potential factor for achievement in various spheres of life. तो इंटेलिजेंस तो अलग-अलग स्पीयर्स मतलब अलग-अलग चीज़ों में हो सकती है, अलग-अलग टाइप की इंटेलिजेंस हो सकती है। तो ज़रूरी नहीं है कि आई क्यू जो आपने जो टेस्ट परफॉर्म किया है उसी से वो आपकी पूरी लाइफ की सक्सेस प्रिडिक्ट कर ले, दैट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो ये बता रहे हैं कि आईक्यू टेस्ट जो है ना मोस्टली, अ, सिर्फ एक काउंसलिंग के पर्पस से या सिर्फ एक गाइडेंस के पर्पस से ही लिया जाता है और उसको हमेशा एक सेल्फ एनालिसिस के लिए किया जाना चाहिए। जैसे स्कूल में टेस्ट होता है जो वो एक पर्टिकुलर पर्पस से ही होता है कि ठीक है आपको एक स्टैंडर्ड से दूसरे स्टैंडर्ड में पास होने के लिए वो टेस्ट देना पड़ेगा, पर वो टेस्ट आपकी लाइफ की सक्सेस डिसाइड करने के लिए नहीं होता। सिमिलरली your IQ test should not be use to decide कि आप लाइफ में कितना सक्सेसफुल होगे। It is only to decide one particular aspect of your IQ कि आप इस पर्टिकुलर चीज़ में आपका आईक्यू कितना अच्छा है या आपका इंटेलिजेंस कितना अच्छा है, वो उतना ही डिसाइड करने के लिए यूज़ किया जाना चाहिए और उसका कभी भी मिस यूज़ नहीं होना चाहिए टू डिस्क्रिमिनेट पीपल। लोगों के बीच में डिस्क्रिमिनेट करने के लिए मिस यूज़ नहीं होना चाहिए उसका। So this was some misuse of the intelligence test. So these are the some, uh, test which are, which have been developed in India. जैसे हम कल्चर, uh, फेयर टेस्ट की बात कर रहे थे तो एस एम मोहसिन का नाम बहुत फेमस है, इन्होंने इंटेलिजेंस टेस्ट बनाए हैं हिंदी में, ठीक है। फिर उसके बाद ये कुछ नाम आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ पे भी दिए हुए हैं पॉइंट वाइज। आपको पूछा जा सकता है कि, अ, जो नाम देखिए कि इन्होंने कौन सा टेस्ट बनाया था, तो ये कभी-कभी एग्जाम में आ जाते हैं। और सी एच राइस है, इन्होंने जो बिने का टेस्ट था, जो इंटेलिजेंस टेस्ट था, उसको उर्दू और पंजाबी में बनाया था, क्योंकि हमारी रीजनल लैंग्वेजेस इतनी है, ठीक है। So the, the attempts were made by Indian researchers to develop Indian norms for some western test. तो एक जो रेवंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस है जो हमने ऊपर पिक्चर फोटो देखी थी अभी, उसको भी इंडियन, अ, नॉर्म्स के अकॉर्डिंग, अ, चेंज किया गया था, मॉडिफाई किया गया था। फिर वेशलर्स का इंटेलिजेंस टेस्ट है, और भी बहुत सारे <coughs> अ, टेस्ट यहाँ पे दिए हुए हैं। तो इसमें से कुछ कुछ आपको एग्ज़ाम में नाम याद रखने हैं, आपको पूछे जा सकते हैं। और, अ, बेसिकली एक तो एस एम मोहसिन का नाम इम्पोर्टेंट है और सी एच राइस, ये दोनों तो हैं ही। इसके अलावा भी इसमें से आप एक बार ज़रूर रीड करके जाना जब भी आपका एग्ज़ाम हो। हो सकता है you have to use some example, कई बार पूछा भी नहीं जा सकता, लेकिन आपको एग्जाम्पल में तो लिखना पड़ता ही है, because to make a good answer आपको एग्जाम्पल दे देना चाहिए कि कल्चर, अ, बायस या कल्चर फेयर जब आप समझा रहे हो या मिस यूज़ ऑफ टेस्ट समझा रहे हो या टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट समझा रहे हो, तो उसमें आप एग्जाम्पल दे सकते हो। तो ये एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं जो, अ, इंडियन, अ, नॉर्म्स के लिए डेवलप किए गए टेस्ट हैं। So this was all. Next time we will start with the culture and intelligence test. अभी ये थोड़ा सा और कल्चर को लेके आगे बात करेंगे, कल्चर और इंटेलिजेंस की, और कल्चर क्या होता है, जिसमें कुछ साइकोलॉजिस्ट के नाम आएंगे। इसको हम आगे कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप तब तक ये वीडियो देखिए, आपको अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.